पूरा विपक्ष इस्तीफा दे और दोबारा बैलेट पेपर से चुनाव कराए जाएँ। मैंने राहुल गांधी से कहा है कि मैं इस्तीफा देने वाला पहला व्यक्ति रहूँगा। आज की स्थिति अंग्रेजों से भी ज्यादा खराब हो गई है। ये कहना है समाजवादी पार्टी के सांसद आज़म खान का, जिन्होंने ये बात ईवीएम की जगह बैलेट पेपर से होने की बात कही है। दरअसल संसद परिसर में बीजेपी के खिलाफ विरोध प्रदर्शन हुआ, जिसमें तृणमूल कांग्रेस, समाजवादी पार्टी, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी, राष्ट्रीय जनता दल और मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी के सांसदों ने हिस्सा लिया। इससे पहले मंगलवार को कर्नाटक सरकार में आए राजनीतिक संकट पर कांग्रेस और द्रमुक सहित प्रमुख विपक्षी दलों ने मंगलवार को लोकसभा में हंगामा किया था। कर्नाटक में कांग्रेस और जेडीएस के कई विधायकों ने इस्तीफा देकर गठबंधन सरकार को संकट में डाल दिया है। अब आज़म खान के बयान पर नजर डालें तो वो पहले ऐसे नेता नहीं है जिन्होंने ये बात कही हो। इससे पहले महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना के अध्यक्ष राज ठाकरे ने भी यही मांग की है। ठाकरे ने बयान देते हुए कहा था कि वो चुनाव आयोग से अपील करते हैं कि दोबारा बैलेट पेपर से चुनाव कराने की प्रक्रिया शुरू की जाए, साथ ही महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव इस बार बैलेट पेपर के जरिए करवाए जाए।